हेलो दोस्तों, मैं जी स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Jeet For You पर। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे विलेय, अविलेय, पारदर्शी, पारभासी एवं अपारदर्शी, विज्ञान कक्षा 7। ओके, तो इस वीडियो में हम देखेंगे पेज नंबर 77 से 79 तक इसमें सॉल्यूशन देखने वाले हैं। ठीक है, तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो वीडियो में सबसे पहले अपन देखेंगे अवधारणा का संक्षिप्त परिचय, तो इसको अपन पढ़ेंगे, इसके बाद <clears throat> आगे क्वेश्चन आंसर देखेंगे। तो अगर आप इसको पढ़ते हो, अच्छे से समझते हो, तो आपको वीडियो बहुत अच्छे यानी कि अच्छे से समझ में आने वाले हैं पूरे के पूरे क्वेश्चन। जैसे कि हमारे चारों ओर की अनेक प्रकार की पदार्थ से बनी है, विभिन्न प्रकार के पदार्थों में गुण गुण भिन्न भिन्न होते हैं। जल की विलेयता के आधार पर पदार्थों को दो प्रकार में वर्गीकृत किया गया है। कौन कौन से दो प्रकार हैं? विलेय और अविलेय। पहले विलेय देखेंगे। कुछ पदार्थ जल में घोलने पर पूर्णतः लुप्त विलीन हो जाते हैं, उन पदार्थों को जल में विलेय कहा जाता है। जैसे चीनी, सिरका, नींबू का रस जल में विलेय है। अविलेय कुछ पदार्थ जल के साथ मिश्रित नहीं होते, काफ़ी समय तक गिलास में विलोलित करने पर भी जल में लुप्त नहीं होते, उन पदार्थों को जल में अविलेय कहा।
8400400400। जी हाँ, याद कर लीजिए व्हाट्सएप नंबर, क्योंकि अब चाहे आपका मैथ का सवाल हो या फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, आपके हर डाउट, हर क्वेश्चन का मिलेगा तुरंत Video Solution, वो भी सीधा आपके व्हाट्सएप पर। बस अपने फ़ोन में डाउटनट का 8400 400 व्हाट्सएप नंबर सेव कर लीजिए और चैट ओपन कीजिए, और जो भी आपका डाउट है उस सवाल की आपको photo खींचना है, उसे crop करना है और 5 second में आपको मिलेगा video solution. Class six to twelfth, IIT-JEE, NEET और CBSE बोर्ड और सभी State Boards के बच्चों के लिए। तो देर किस बात की, अभी जाइए और 8400 400 पर अपना सवाल व्हाट्सएप कीजिए और अपने सभी डाउट को आउट कीजिए। लिंक डिस्क्रिप्शन में।
कहा जाता है। जैसे केरोसिन, बालू, सरसों का तेल जल में अविलेय हैं। इसके बाद देखिए, पारदर्शिता के आधार पर पदार्थों को तीन प्रकार में वर्गीकृत किया गया है। नंबर एक पारदर्शी, अपारदर्शी एंड अपारभासी होता है। ठीक है, तो अपन देखेंगे पारदर्शी। ऐसे पदार्थ जिनसे होकर वस्तुओं को देखा जा सकता है उन्हें पारदर्शी कहते हैं। जैसे कांच, जल, वायु, कुछ प्लास्टिक पारदर्शी पदार्थों के उदाहरण हैं। प्राय दुकानदार बिस्कुट, मिठाइयाँ, अन्य खाद्य पदार्थों को कांच या प्लास्टिक के पारदर्शी पात्रों में रखते पसंद अधिक करते हैं ताकि खरीदार इन चीज़ों को आसानी से देख सके। अपारदर्शी ऐसे पदार्थ जिनसे होकर वस्तुओं को नहीं देख सकते, इन पदार्थों को अपारदर्शी कहते हैं। जैसे लकड़ी, गत्ता, धातुएं अपारदर्शी पदार्थों के उदाहरण हैं। इसके बाद पारभासी ऐसे पदार्थ जिनसे होकर वस्तुओं को देख तो सकते हैं परंतु स्पष्ट नहीं देखा जा सकता, उन्हें पारभासी कहते हैं। जैसे तेल लगा कागज। ठीक है, अगर आप इसका विस्तृत अध्ययन देखना चाहते हैं तो विज्ञान कक्षा 6 के अध्याय 4 को अपन पढ़ सकते हैं।
तो इसके बाद चलते हैं अपन अपनी वर्कशीट पर। पहला क्वेश्चन, जल में विलेयता के आधार पर पदार्थों को कितने प्रकार में वर्गीकृत किया गया है? तो अपना आंसर है, जल में विलेयता के आधार पर पदार्थों को दो प्रकार में वर्गीकृत किया गया है। कितने प्रकार में? दो प्रकार में। ठीक है, अगला है, दु-, दुकानदार बिस्कुट, टॉफी इत्यादि वस्तुओं को किस प्रकार के पात्रों में रखना पसंद करते हैं? दुकानदार बिस्कुट, टॉफी को कांच अथवा प्लास्टिक के पारदर्शी में पारदर्शी वाले में रखना अधिक पसंद करते हैं। ठीक है, इसके बाद आगे देखेंगे जल में विलेय पदार्थों के नाम। देखिए, पारदर्शी नमक एंड शक्कर, अपारदर्शी नींबू का रस एंड दूध। पारदर्शी व अपारदर्शी पदार्थों के दो दो उदाहरण दीजिए। पारदर्शी कांच एंड जल, अपारदर्शी लकड़ी एंड गत्ता। ठीक है, इसके बाद आगे चलेंगे, पारभासी पदार्थ किसे कहते हैं, उदाहरण दीजिए। ऐसे पदार्थ जिनसे होकर वस्तु को देख तो सकते हैं परंतु स्पष्ट नहीं देखा जा सकता, उन्हें पारभासी कहते हैं। उदाहरण तेल लगा कागज। ठीक है, आगे चलेंगे अपन। यहाँ देखिए संकलन हेतु अपनी वर्कशीट स्टार्ट होती है जिसमें सत्य असत्य है। पत्थर पारदर्शी होता है जबकि कांच अपारदर्शी। कांच पारदर्शी होता है और पत्थर अपारदर्शी, तो ये क्या हो गया? असत्य। ठीक है ना। इसके बाद चीनी जल में विलेय है, सत्य। लकड़ी पारभासी पदार्थ है, असत्य। बालू जल में मिश्रित है, असत्य। आगे चलेंगे, निम्नलिखित समूह में मेल न खाने वाला ज्ञात करें, जैसे चीनी, नमक, रेत, शहद। क्या है इसमें मेल नहीं खाने वाला? रेत, लकड़ी, गत्ता, लोहा, कांच। तो यहाँ पर क्या लिख देंगे? यहाँ पर रेत लिख देंगे और यहाँ पर कांच लिख देंगे। ठीक है, मेल न खाने वाले पदार्थ अपने चुन गए। इसके बाद तेल लगे चिकने कागज को पारभासी क्यों कहते हैं? क्योंकि तेल लगे कागज से वस्तुओं को देख तो सकते हैं परंतु स्पष्ट नहीं देख सकते, मतलब साफ नहीं देख सकते। आपकी हथेली पारदर्शी है या अपारदर्शी? तो हमारी हथेली अपारदर्शी है। कैसी है? अपारदर्शी, क्योंकि अपनी हथेली के आर पार अपन देख नहीं सकते हैं। ठीक है ना। इसके बाद आपके घर में उपलब्ध ऐसी वस्तुओं की सूची बनाएं जो पारदर्शी तथा जो अपारदर्शी हैं, जैसे कांच। देखो पारदर्शी वस्तुओं में कांच, जल, प्लास्टिक बोतल, प्लास्टिक डिब्बा, कांच की बरनी एंड सफ़ेद पानी। इसके बाद टेबल, दरवाज़ा, थाली, टंकी, पलंग, पुस्तक, पेटी, तो ये सभी अपारदर्शी हैं।
तो देखिए यहाँ पर अपन ने पेज नंबर 79 तक कंप्लीट कर लिया है। अगली वीडियो में अपन पेज नंबर 80 से स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सभी के पास इसका सॉल्यूशन पहुंच सके। वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।